प्रणाम भोजपुरिया जहान, प्लैनेट भोजपुरी में राउर स्वागतबा, भोजपुरी दुनिया से जुडल सब खबर सबसे पहले पावे खातिर, चैनल के सबस्क्राइब करी जा और घंटी के बटन दबाई जा लोग बहुत दमागा होने वाला है, नए साल में लोगों ने बहुत आशिरवाद प्यार दिया मुझे, और साल के शुरुवात से ही अच्छी फिल्मों की भी शुरुवात हुई, पचीस जनवरी गोरिली जोने जा रही है, निरहुआ चलल लंडन, जो भोजपुरी सिनेमा को एक न जो में जाकर के एक एक गाना साथ साथ दिन शूट किया गया, यहां एक दिन में बोजपुरी में एक गाना शूट होता है, साथ दिन में फिल्म के साथो गाने शूट हो जाते हैं, पर यह पहली फिल्म है, निरहुआ चलल लंडन, जिसमें साथ दिन तक एक ही गाना शूट किया गया वो नेपाल के जोमसम जैसे एकदम खुबसूरत लोकेशन में तो कोशिश की गई है कि इसको और बेहतर बनाए जाए बड़ा बनाए जाए और वर्ल्ड कलास सिनेमा जो होता है उससे हम भोजपूरी सिनेमा को टकर लेने के लिए एकदम तयार हो जाएं ऐसा हम कोश थी मतलब मैं कहूं कि 50-60 दिन तक उसकी इतनी बहतरीन शूटिंग होई है कि लोग देखेंगे तो वो बॉर्डर को भूल जाएंगे कि बॉर्डर में क्या फाइट और सिक्वेंस थे सेरे इंदोस्तान में तो उससे भी उपर कर दिया तो यह आप होली पे देखेंगे होली में आएगी यह फिल्म उसके अलावा दो फिल्म और है एक है संया जी दगाबाज और एक फिल्म है जै बीरू वह भी कमाल की फिल्म है दोनों वह भी बनके तयार है तो वह आप देखेंगे उसके अलावा भी हम लोग जो फिल्म किये हैं जो कंप्लीट होई है गबरू पहल शेर जिसके और मेरी टकर होती है लडाई होती है वो मतलब उसके उपर इतना खर्च किया जा रहा है वो एक साल से फिल्म बन रही है उसके बहुत काम हो रहा है अभी तीन-चार दिन बैंकोक में जाके भी उसकी शूटिंग करनी बाकी है बाकी हम लोगों ने कंप्लीट कर दि ही है कि वह उनका कहना है कि मैं अगर कुछ कमाता हूं तो अगर मैं अपने भोजपूरी सिनेमा के लिए कुछ कर सकता हूं तो मैं करूंगा और वह करते हैं उनको मैं दिल से एकदम अभार व्यक्त करता हूं कि ऐसे अगर निर्माता हों भोजपूरी में तो निश्चित में भी बहुत सारा धमाका हुआ बॉडर आई निर्वा इंदुस्तानी थ्री आई लोगों ने बहुत पसंद किया बहुत प्यार मिला आप लोगों ने बहुत सारा निर्वा इंदुस्तानी 2 के लिए बहुत सारे अवार्ड्स मिले बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला जो नई शुरुवात हुई है नए साल की इसमें भी हम लोगों ने जिस तरह से प्लान किया है बहुत ही बड़ी बड़ी और बहुत अच्छी फिल्में आने वाली हैं तो अगला साल और धमाकेदार होगा हम ऐसा प्लान किये हैं और निश्चित रूप से होगा क्योंकि जब ह होली में आएगी अरे 25 तारीक 25 जन्वरी को निरुवा चला लंडन आएगी होली में शेरे हिंदुस्तान आएगी फिर इद में उससे भी बड़ी फिल्म गबरू आएगी उसके बाद फिर आप ऑगस्ट में 15 अगस्ट के आसपास ललू की लेला आएगी तो इस तरह से एक स है जाली भी आम लोग बहुत अच्छे तरह कश से शूट कर रहे है कि ऐसा नहीं की कुछ भी शूट कर दिया बहुत बढ़ियां से बहुत अच्छे लोकेशन पे और समय लेके जैसा कि पहले होता था कि बीस-पचिस दिन में फिल्में बन जा रही हैं हम ऐसी फिल्म नहीं क जहां भी हमारे दर्शक देखें तो उनको दिल को लगे कि हाँ आज जब TV पर आती है राजा बाबू तो लोग देखते हैं उनको लगता कि हाँ हम फिल्म देखें हमको मजह आया कुछ तो लूख को टूटने नहीं देना चाहते हम बड़ा करेंнозPP और बढ़ा करेंगे और कोशिश करेंगे कि एक दिन ऐसा भी आएगी जब सबसे बढ़ा कर दे भोजपुरी को